हेलो दोस्तों, technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Realme 9 Speed Edition, जिसकी करेंगे Unboxing, नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर और देखेंगे कैसा रहता है ये स्मार्टफोन आपके लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका प्राइस जान लेते हैं। दोस्तों ये आपको मिलेगा सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में और इसमें आपको मिलेगी six G B RAM, one twenty eight G B का इंटरनल स्टोरेज, रियर में triple camera forty eight plus two plus two megapixel, front selfie camera sixteen megapixel और बैटरी फाइव थाउजेंड एम एच की। इसके अलावा क्या क्या दिया गया है इसमें खास आगे हम वीडियो में देखने वाले हैं, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन नजर आएगा, उसको दबा दीजिए। बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए। ऐसी वीडियोज रेगुलर मैं आपके लिए यहाँ पर लाता रहता हूँ, तो बिना समय गवाए जल्दी से करते हैं इसकी Unboxing स्टार्ट। तो सबसे पहले इसके बॉक्स पैकिंग पर नजर डालते हैं। तो येलो कलर का ये बॉक्स है जिस पर ब्लैक कलर के फॉन्ट में मॉडल नेम और डिवाइस नेम लिखा हुआ है, 9 Speed Edition, ऊपर 5G का लोगो और नीचे Realme और मोस्ट ट्रस्टेड टेक्नोलॉजी ब्रांड यहाँ पर नीचे मेंशन किया हुआ है। बैक साइड में हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं जिन्हें मैं आपको आगे बताता रहूंगा। तो जल्दी से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। सो फाइनली हमने बॉक्स को ओपन कर लिया है। तो सबसे ऊपर आपको नजर आएगा एक मिनी बॉक्स जिस पर लिखा है a great story since the first leap, नीचे Realme की ब्रांडिंग, बैक साइड में डेयर टू लीप। और इसे हम ओपन करके देखते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या दिया गया है। तो अंदर आपको मिलेगा एक safety guide, quick start guide, user manual और फोन को सेफ्टी देने के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर दिया गया है, अच्छी क्वालिटी का है कवर। इसके बाद स्मार्टफोन जिसे निकाल के फिलहाल रखते हैं साइड में और अंदर देखते हैं तो यहां पर आपको एक चार्जर अडेप्टर थर्टी वोल्ट का डर्ट चार्जर अडेप्टर दिया गया है जो कि मोबाइल को काफ़ी फास्ट चार्ज कर लेगा। चार्जर की क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है और आउटपुट रेटिंग आपको इस पर दिख रही होगी five volt two ampere, five volt six ampere की मैक्सिमम मिल जाती है। इसके बाद आपको व्हाइट कलर की काफ़ी मोटी केबल है और ये है type A to type C USB cable. और चलिए दोस्तों मोबाइल को रैपर से हम आज़ाद कर लेते हैं। तो ये रहा स्मार्टफोन जिसका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको नजर आएगा। पंच होल डिस्प्ले आपको मिलती है कॉर्नर में, यहाँ पर देख सकते हैं, और स्क्रैच गार्ड भी पहले से आपको लगा हुआ मिल जाता है। इसके अलावा इन हैंड फील ये हाथ में आपको काफी कंफर्टेबल फील होगा और अच्छे से आप इसे कैरी कर सकते हैं। मोबाइल के बैक साइड में आपको काफी अच्छी फिनिशिंग देखने को मिल जाती है। Matte finish plus glossy finish का मिक्सअप आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और यहाँ स्क्रैचेस कम ही आएंगे। और लाइट रिफ्लेक्शन देखें तो यहाँ पर आपको थोड़े कलर चेंजेस होते हुए देखने को मिल जाएंगे। नीचे Realme की ब्रांडिंग है। कैमरा सेटअप काफी कमाल का बनाया गया है जहां आपको ट्रिपल कैमरा नजर आएंगे। मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इसके साइड में मिलता है, वहीं पर आपको पावर ऑन की दी गई है। कॉर्नर भी आपको राउंडेड मिलते हैं और ऊपर की साइड देखें तो सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए दिया गया है और लेफ्ट साइड में आपको मिलती है सिम ट्रे।
इसे हम ओपन करके देख लेते हैं और यहाँ हम सिम इजेक्टर टूल की मदद से इसे ओपन करते हैं। तो इसमें आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट दिए गए हैं, यानी कि दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, तीनों आप इस पर एक साथ लगा सकते हैं। जस्ट नीचे आपको वॉल्यूम रॉकर्स और बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। मोबाइल को हमने ऑलरेडी बूट करके रखा हुआ है। सबसे पहले इसकी ब्राइटनेस चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसकी ब्राइटनेस को जीरो ले जाते हैं तो कुछ ऐसी डिस्प्ले आपको नजर आएगी। अब हम इसकी ब्राइटनेस को धीरे धीरे फुल करते हैं तो पूरा का पूरा आप 600 निट्स तक इसकी ब्राइटनेस को ले जा सकते हैं। तो काफी ज्यादा ब्राइट डिस्प्ले आपको इसकी मिल जाती है। अगर आप आउटडोर भी यूज करते हो तो इजीली इसे आप यूज कर सकते हो आउटडोर में भी। इसके अलावा आइकन आपको नॉर्मली सभी रियलमी फोन जैसे ही देखने को मिलते हैं। यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करते ही आपको यहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। प्री इंस्टॉल ऐप भी आपको यहाँ पर दिए गए हैं, हालांकि इन्हें आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। टच काफी स्मूथ और फास्ट आपको इसका मिल जाता है क्योंकि आपको इसमें 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। इसके अलावा एज और बेजल्स को देखें तो कॉर्नर से तो थिक है, लेकिन नीचे जो चिन है वो थोड़ी सी ज्यादा आपको नजर आएगी। दोस्तों इसमें आपको मिलती है 6.6 इंच की full HD plus IPS LCD, जिसका एस्पेक्ट रेशो है twenty to nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred twelve pixel और पिक्सल डेंसिटी 400 PPI की दी गई है और स्क्रीन टू बॉडी रेशो 90.8% का आपको इसमें दिया गया है। 164.4 मिलीमीटर इसकी हाइट है, 75.8 मिलीमीटर विड्थ है, 8.5 mm की आपको इसमें थिकनेस मिलती है और मोबाइल का वेट है 199 ग्राम। इसके अंदर 5000 mAh की बैटरी आपको लगी हुई मिल जाती है। चलिए दोस्तों अब इसकी सेटिंग पे नजर डालते हैं। तो सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे तो अंदर जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपके सामने खुलता है, जहां आपको सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। इसे हम ओपन करें, यहां आपको दिखेगा डिवाइस नेम, वर्जन और Realme UI version आपको इसमें 2.0, एंड्रॉइड वर्जन 11 दिया गया है। बात करें प्रोसेसर की तो 2.4 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको इसमें मिलता है और चिपसेट आपको इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G का दिया गया है। वहीं आपको रैम मिलती है six G B plus two G B virtual RAM भी यहाँ पर दी गई है। वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज, जिसमें से यूज के लिए one hundred seven G B phone में अवेलेबल है और एक्सपेंडेबल मेमोरी वन टेराबाइट तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं। सिक्स एन एम का फैब्रिकेशन और ग्राफिक एड्रीनो 642 के आपको इसमें मिलते हैं। इसके अलावा रैम टाइप L P D D R four X और स्टोरेज टाइप U F S two point two का दिया गया है। और ये रहा इसका रियर कैमरा। तो रियर कैमरा क्लैरिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, कलर्स काफ़ी अच्छे हैं, ब्राइटनेस भी अच्छी मिल जाती है। जूमिंग देखते हैं तो आप इससे पूरा 10 गुना जूम कर सकते हो। ये रही इसकी टेन एक्स जूम क्वालिटी। इसके अलावा पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है, वीडियो मोड, नाइट मोड और यहाँ पर आपको 48 मेगापिक्सल।
पिक्सल का जो कैमरा है वो यहाँ से इनेबल होगा और इससे इनेबल करने के बाद आप जूम नहीं कर सकते। मोड सेटिंग में देखें तो आपको यहाँ पर डुअल व्यू वीडियो मोड मिल जाता है, जिसमें आपका फ्रंट और रियर कैमरा दोनों एक साथ खुल जाते हैं। आप ऐसे में भी वीडियो शूट कर सकते हो। इसके अलावा आपको स्लो मोशन और टाइम लैप्स इसमें दिया गया है। Movie mode, expert mode, panorama mode, text scanner और अल्ट्रा माइक्रो मोड आपको इसमें मिल जाता है। चलिए दोस्तों फ्रंट सेल्फी कैमरा ओपन करते हैं। तो ये देखिए इसका फ्रंट सेल्फी कैमरा काफ़ी कलरफुल आपको मिल जाता है। हालांकि जूमिंग आप इसके फ्रंट सेल्फी कैमरा से नहीं कर सकते, लेकिन आपको इसका सेल्फी कैमरा, अगर आपको कलरफुल कैमरा पसंद आते हैं तो काफ़ी पसंद आएगा इसका सेल्फी कैमरा। तो आपको ये स्मार्टफोन दो कलर वेरिएंट में मिलेगा, स्टेरिक ग्लो कलर और एजोरा ग्लो कलर। जो भी कलर वेरिएंट आपको पसंद आए आप परचेस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये था अट्ठारह हजार रुपए के अंदर आने वाला Realme Speed Edition, या फिर हम इसे Realme 9 SE smartphone बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये इस बजट रेंज के अंदर कैसा लगा? मेरे हिसाब से यहाँ पर जब तक 5G नहीं आता तब तक इसकी उतनी इंपॉर्टेंस नहीं रहेगी, लेकिन जैसे ही 5G launch हो जाता है पूरे इंडिया में तब इसकी वैल्यू हमें पता लगेगी। इसके अलावा आपको इसमें प्रोसेसर ठीक ठाक मिल जाता है, मोबाइल का जो लुक और डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा है, कैमरा अच्छे मिल जाते हैं, थर्टी वॉट का डर्ट चार्जर आपको इसमें दिया गया है। तो मेरे हिसाब से इसे लगभग सत्रह हज़ार या उससे कम कीमत में होना चाहिए, तब ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। अदरवाइज आपके लिए तो कई अदर ऑप्शन आपको मिल जाएंगे मार्केट में अठारह हज़ार रुपये के रेंज में। थोड़ा सा मुझे ये दोस्तों ओवर प्राइस ज़रूर लगा। आप क्या कहते हैं आप कमेंट बॉक्स में बताइए, क्या आप इसे परचेस करना चाहोगे? और अगर आप यूज़ कर रहे हैं इस स्मार्टफोन को तो कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं मोबाइल के बारे में कोई भी अच्छाइयाँ बुराइयाँ, जिससे हमारे अन्य व्यूअर्स को भी मदद मिले। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक बार हम इस पर कवर चढ़ा के भी दिखा देते हैं ताकि आप देख पाओ कि कवर चढ़ाने के बाद इसका लुक कैसा हमें देखने को मिलता है। तो ये जो सिलिकॉन का कवर है अच्छे से बैठ गया है। तो कवर चढ़ाने के बाद फ़ोन का लुक कुछ ऐसा आपको नज़र आएगा। ठीक है, ट्रांसपेरेंट कवर अच्छा लग रहा है वैसे। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली Unboxing के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।